नमस्कार दोस्तों मैं रिंग को योगी स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल योगी एजुकिशन वर्ल्ड में दोस्तों जैसा कि RPSC से न्यू जा रही है कि RPSC फर्स्ट गेड स्कूल व्याख्यता और RAS मैं एक्जाम की एक्जाम डेट घोसित हो गई है कल RPSC की बैटक थी जिसमें RPSC जो एक्जाम कमेटी थी उसने इन दोनों ही बड़े एक्जामों की एक्जाम डेट घोसित कर दिये है और यही नहीं आगामी 6 मैने में होने वाले सभी एक्जाम की एक्जाम डेट RPSC ने डेक्लियर कर दी है तो दौस्तों इससे पहले कि हम वीडियो स्टाट करें आप से एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को अधिक सदिक लाइक करें सेयर करें और हमारे दोस्तों यह आज की उज़े कि जून में आरेस मुक्ष परिख्षा होगी आगामी 6 महा में होने वाली प्रिक्षाओं की तीथी तैय राज्य, अधिनस्त, सेवाएं, संयुक प्रतियोगी मुक्ष परिक्षा 2018 जून महा में होगी यानि RAS जो मुख्य परिक्षा है वो जून महीने में होगी और रास्तान लोक सिवा आयोग मी बुद्वार को आयोजित परिक्षा कमेटी के बैठक में आयोजित आगामी 6 महा में आयोजित होने वाली परिक्षाओं की तिती तैक की गई है RPSC ने गत 21 जनवरी को RAS परिक्षा इस्तागित कर दी थी यह परिक्षा पहले 39 जनवरी को आयोजित होनी थी लेकिन राजिसरकार की अनुस्वन सा पर आयोग ने इसे इस्तागित कर दिया बुद्द्वार को परिक्षा कमिट्र की बैठक हुई कमिट्र के अध्यक्ष RID सैनी है और प्रोफिसर सीव सिंग राठोर तता रामू राम राई का सदस्य है यह तीनों ही आयोग के सदस्य है बैठक में आगामी 6 माह में होने वाली परिक्षाओं की तितीत तै की गई मादमी स्किचा बोर्ड केंद्रे मादमी स्किचा बोर्ड यूनिवस्ट्री तथा लोकसभा चुनाओं को देखते हुए निर्ने किया गया इस दोरान आयोग को ने तो परिक्षा केंद्र पलब्द होंगे और नहीं परिक्षक बैठक में R.A.S. मुक्य परिक्षा जून महा में कराए जाने का निर्णे किया गया संभाग स्तर्पर होने वाली इस परिक्षा में 22,760 अभ्यर्थी बैठेंगे तो दोस्तों ये R.A.S. मुक्य परिक्षा के बारे में है कि वो जून महीने में आज़ित होगी इसके बाद देखिए दोस्तों आगे नियुजे है कि इसी के साथ ही स्कूल व्याख्या था इसकूल व्याख्याता परिक्षा 2018 की तिति भी तैय कर दी गई है यह परिक्षा भी पूर में 25 से 23 परवरी तक होनी थी इस परिक्षा की तिति को भी सिक्षा विवाग की अनसुंसा पर आगे बड़ा दिया गया है जल्द ही आयोग इन नई परिक्षा तितियों को सारीनिक कर देगा तो जी हाँ दोस्तों यह हमारे लिए एक अच्छी ख़बर है कि परिक्षा जो है जून मेहने में होने वाली है इसके लिए हमें अभी से तैयार रहना चाहिए और अपने तैयारी को सुचार रूप से जारी रखें जून मेहने में अगर यह एक्जाम होता है तो निश्य तोर पर यह हमारे लिए अच्छा होगा क्योंकि हमारे पास से चार-पांच मेने का टाइम मिलता है तैयारी के लिए तो हमको एक अच्छी तैयारी मिल सकती है तो दोस्तों यह थी पूरी खबर जैसे ही RPSC अपने इस इस डेट को डिक्लेर करेगा तो हम सबसे पहले आप तक इस न्यूज को पहुंचाएंगे ऐसे ही एजुकेशनल न्यूज के लिए और सभी तरह की प्रित्यों की तैयारी के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लोगों को सेर करें धन्यवाद दोस्तों फिर मिलेंगे ऐसे ही सांदार एजुकेशनल न्यूज के साथ तब तक के लिए जै हिन जै भारत